क्या आप multimeter को देखकर उलझन में पड़ जाते हैं? क्योंकि multimeter बहुत पेचीदा और मुश्किल लगते हैं और उनके user manuals, dial, settings, button और लीड बहुत भारी होते हैं और उनके कितने सारे अलग अलग वर्जन होते हैं। किसी को यह चीज समझ में कैसे आ जाती है? असल में multimeter चलाना काफी आसान होता है और इस वीडियो में मैं आपको multimeter चलाना सिखाने वाला हूं। Multimeter पर मेरी लिखी किताब को आप पीडीएफ में डाउनलोड भी कर सकते हैं और हमारे चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। किताब का लिंक नीचे दिया गया है। Multimeter के कई सारे अलग अलग डिजाइन होते हैं, लेकिन मूल रूप से दो तरह के वर्जन होते हैं, एक एनालॉग और दूसरा डिजिटल। एनालॉग multimeter में एक डायल होता है। इसका इस्तेमाल करना पेचीदा होता है, इन्हें पढ़ना बहुत मुश्किल होता है और इसमें केवल थोड़े से बेसिक फंक्शंस ही होते हैं, लेकिन अब शायद ही कोई इनका इस्तेमाल करता होगा। मुझे तो ये बिल्कुल पसंद नहीं और मैं इस वीडियो में इनके बारे में नहीं बताऊंगा। तो हम digital multimeter का इस्तेमाल करने वाले हैं, जिसमें डिजिटल डिस्प्ले होते हैं। ये बड़े सटीक होते हैं, उपयोग करने में आसान होते हैं और इनके बहुत सारे फंक्शंस होते हैं। हमारे पास दो प्रमुख प्रकार के multimeter होते हैं, मैनुअल रेंज और ऑटो रेंज। ऑटो रेंज में हमें बस फंक्शन चुनना होता है और multimeter हमें जवाब देता है, लेकिन मैनुअल रेंज में हमें सही जवाब पाने के लिए सही रेंज चुननी पड़ती है। हम इस वीडियो में आगे देखेंगे कि वो कैसे काम करता है। लेकिन ऑटो रेंज सबसे आसान और तेज होते हैं, लेकिन ये आमतौर पर बहुत महंगे होते हैं। मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में multimeter से जुड़े सुझाव देने वाला हूं। लेकिन सभी मल्टीमीटर्स के एक से ही बेसिक फंक्शंस होते हैं, जो हैं voltage, current और resistance की रीडिंग देना। अलग अलग मल्टीमीटर्स के अधिक एडवांस फंक्शंस होते हैं, जैसे capacitors, transistors, diodes, temperature इत्यादि। हम इन सब के बारे में बात करेंगे, लेकिन आइए पहले DC voltage से शुरुआत करते हैं। आप मल्टीमीटर्स का प्रयोग किस लिए करते हैं या आपके इसके लिए क्या सुझाव हैं, हमें नीचे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। DC voltage को इस सिंबल से दिखाया जाता है। हमें इस प्रकार के electricity बैटरियों, सोलर पैनलों और आपके घर के ज्यादातर इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों में देखने को मिलती है। DC या डायरेक्ट current electricity में इलेक्ट्रॉन एक ही दिशा में प्रवाहित होते हैं। ये वैसा ही है जैसा कि नदी का एक दिशा में बहना। इसलिए जब हम बैटरी से ऑसिलोस्कोप कनेक्ट करते हैं तो हमें एक सीधी रेखा दिखाई देती है और इसलिए हम इस सिंबल का प्रयोग करते हैं। हम लाल लीड को वी टर्मिनल में और काली लीड को COM टर्मिनल में लगाते हैं। फिर हम लाल प्रोब को बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से और काले प्रोब को नेगेटिव टर्मिनल पर कनेक्ट करते हैं। ऑटो रेंज multimeter में हमें बस DC voltage की सेटिंग्स चुननी है और यह हमें तुरंत परिणाम दिखाता है। अगर मीटर पर नेगेटिव नंबर दिखाई दे तो आपको लीड को आपस में बदलना पड़ेगा। हम यहाँ पर एक सरल voltage डिवाइडर सर्किट का परीक्षण कर रहे हैं। यहाँ हम शून्य दशमलव शून्य तीन एक वोल्ट की रीडिंग देख सकते हैं।
अधिक सटीक उत्तर पाने के लिए हम सेटिंग्स में मिली वोल्ट चुन सकते हैं। यह डिवाइस डिफ़ॉल्ट रूप से AC मिली वोल्ट्स पर सेट होती है और वही दर्शाती है। DC में बदलने के लिए हमें पीला वाला बटन दबाना होता है। मैनुअल रेंज में हमें सही स्केल चुनना पड़ता है। यह आसान है। हमें बस अगली बड़ी संख्या चुननी होती है। उदाहरण के लिए इस बैटरी की रेटिंग 12 वोल्ट है। यह संख्या दो से ज़्यादा लेकिन 20 से कम है। तो हम 20 स्केल का प्रयोग करेंगे। इस बैटरी की रेटिंग 1.5 वोल्ट है, जो दो से कम है, इसलिए हम दो स्केल का प्रयोग करेंगे। लेकिन अगर हमें voltage ज्ञात न हो तो क्या होगा? हम सही स्केल कैसे चुनेंगे? वैसे वो भी आसान है। हम बस सबसे बड़ी संख्या से शुरू करते हैं और डायल को तब तक घुमाते हैं जब तक वह एक पर नहीं आ जाता। इसका मतलब है हमने डायल को बहुत ज़्यादा घुमा दिया है तो हम इसे वापस अगली स्थिति पर घुमाते हैं और हमें उत्तर मिल जाता है। हम सर्किट में voltage को माप भी सकते हैं। उदाहरण के लिए मेरे पास यहाँ एक बेसिक प्रोटोटाइप बोर्ड है जिसमें कुछ रेजिस्टर्स और एक एलईडी है। मैं पॉजिटिव से नेगेटिव तक मेजर करके सर्किट की कुल voltage जान सकता हूँ। मैं सर्किट में किसी भी बिंदु पर voltage की जाँच भी कर सकता हूँ। इसे किसी कंपोनेंट में पावर है तो उस कंपोनेंट से कनेक्ट करके मैं उसमें voltage ड्रॉप का भी पता लगा सकता हूँ। हालाँकि voltage की माप करने के लिए सर्किट में पावर होनी चाहिए। याद रहे, हम केवल दो सिरों के बीच voltage के अंतर को मेजर कर सकते हैं। अगर हम एक ही सिरे को मापने की कोशिश करें तो कोई voltage रीड नहीं होगी, क्योंकि उसमें कोई अंतर नहीं होगा। हमारे घरों में मौजूद इलेक्ट्रिकल सॉकेट्स AC या ऑल्टरनेटिंग current प्रदान करते हैं। यह current हमें बैटरी से मिलने वाले DC electricity से अलग होता है। AC में current दिशा ऑल्टरनेट करता है, आगे और पीछे की ओर प्रवाहित होता है। इसकी तुलना आप समुद्र की लहरों से कर सकते हैं। इसलिए हमारे ऑसिलोस्कोप पर AC के लिए साइन वेव दिखाई देती है और इसलिए हम इस सिंबल का प्रयोग करते हैं। यह बैटरी की तुलना में काफ़ी अधिक voltage होती है। electricity खतरनाक होती है और घातक हो सकती है। किसी भी प्रकार का इलेक्ट्रिकल वर्क करने के लिए आपको योग्य और सक्षम होना चाहिए। आप सॉकेट टेस्टर्स खरीद सकते हैं, जिससे आप अपने सॉकेट्स की वायरिंग की जाँच कर सकते हैं। कुछ सॉकेट टेस्टर्स आपको voltage भी दिखाते हैं। ये कहीं अधिक सुरक्षित होते हैं। मैं सलाह दूँगा कि आप इन डिवाइसों का प्रयोग करें। AC voltage को मापने के लिए हमें सुनिश्चित कर लेना चाहिए कि लाल लीड वी टर्मिनल में और काला लीड COM टर्मिनल में लगा हो। ऑटो रेंज टाइप के multimeter में हमें बस AC voltage सिंबल को चुनना होता है। इसके सिरों से अपनी उंगलियों को दूर रखें, वरना आपको current लग सकता है। अगर आपने इसे छू लिया तो electricity आपके शरीर में प्रवेश कर जाएगी और आपको बिजली का झटका लग सकता है। ये भी सुनिश्चित कर लें कि केबल पर इंसुलेशन बढ़िया कंडीशन में हो। किसी भी हालत में क्षतिग्रस्त केबल को रिपेयर करने की कोशिश कभी न करें।
एक नई केबल खरीद लें। हमेशा पहले काली तार को न्यूट्रल में लगाएँ, क्योंकि अगर आप पहले लाल तार को एक्टिव टर्मिनल में लगा देते हैं तो काली तार में तुरंत electricity प्रवाहित होने लगती है। गीला होने पर कभी भी इस्तेमाल न करें। खुद को इंसुलेट करने के लिए रबर के बूट पहने और माप लेते समय ग्राउंडेड सर्फेसेस को न छुएँ। नॉर्थ अमेरिकी डिज़ाइन के सर्किट्स के लिए मेरा सुझाव रहेगा कि आप पहले ब्रेकर को ऑफ़ कर दें। हमें अक्सर सॉकेट के टर्मिनल के ऊपर एक सेफ्टी स्क्रीन दिखती है। हम बड़े स्लॉट के अंदर काले रंग का प्रोब डालते हैं और तब तक धक्का देते हैं जब तक सेफ्टी स्क्रीन खुल न जाए। जब सुरक्षित हो तो आप ब्रेकर वापस चालू कर सकते हैं और फिर मीटर वैल्यू की रीडिंग देगा। ब्रिटिश सर्किट्स के लिए पहले स्विच को बंद कर दें। इस प्रकार के सर्किट्स में भी सेफ्टी स्क्रीन होती है। लाल रंग के प्रोब को अर्थ टर्मिनल पर रखें और उसे डिसेबल करने के लिए नीचे की ओर धक्का दें। फिर हमें काले रंग की लीड को न्यूट्रल टर्मिनल में लगाना है और लाल रंग की लीड को लाइव टर्मिनल में लगाना है। जब सुरक्षित हो जाए तो स्विच को फिर से चालू कर सकते हैं और मीटर वैल्यू की रीडिंग देगा। ऑस्ट्रेलियन डिज़ाइन के सर्किट्स में पहले स्विच को बंद कर दें। काले प्रोब को न्यूट्रल टर्मिनल में लगाएँ और फिर लाल प्रोब को एक्टिव टर्मिनल में लगाएँ। जब सुरक्षित हो तो स्विच को चालू कर दें। मीटर वैल्यू की रीडिंग देगा। यूरोपीय सर्किट्स के लिए मेरा सुझाव होगा कि पहले ब्रेकर को बंद कर दें। हमें टर्मिनल्स में प्रोब डालना है, हल्का सा दबाव डालें और LED's को थोड़ा टेढ़ा करके सेफ्टी स्क्रीन उठा दें और टर्मिनल्स में डालें। जब सुरक्षित हो तो ब्रेकर को फिर से चालू कर दें। हम इस सिस्टम में प्रोब को रिवर्स करके voltage भी माप सकते हैं। मैनुअल रेंज डिवाइसों के लिए भी वही कनेक्शन और सेफ्टी प्रक्रिया अपनाएँ, जैसे कि ऑटो रेंज के ट्यूटोरियल में बताई गई है। लेकिन मीटर पर हमें अपेक्षित रीडिंग से अगली बड़ी संख्या की वैल्यू चुननी होती है। उदाहरण के लिए 120 वोल्ट के कनेक्शन के लिए हमें 200 की सेटिंग्स चुननी है और 230 वोल्ट के कनेक्शन के लिए 700 की सेटिंग चुननी है। अगर आपको voltage पता नहीं है तो पहले सबसे बड़ी वैल्यू से शुरू करें और डायल को तब तक घुमाएँ जब तक सही संख्या नहीं दर्शाई जाती। अपने मीटर के अधिकतम voltage से आगे न जाएँ। अगर मीटर पर एक दिखाई देता है तो रीडिंग रेंज से बाहर है और आपको डायल और उच्च सेटिंग पर घुमाना होगा। अब आप या तो औसत आरएमएस खरीद सकते हैं या फिर एक ट्रू आरएमएस multimeter ले सकते हैं। मेरा सुझाव होगा कि आप ट्रू आरएमएस multimeter ही लें, क्योंकि वे अधिक सटीक परिणाम देते हैं। इलेक्ट्रिकल उपकरण वेव फॉर्म को डिस्टॉर्ट कर सकती हैं। ऐसे में केवल ट्रू आरएमएस मीटर ही सटीक मेजर कर सकता है। resistance को इस सिंबल द्वारा दर्शाया जाता है। इसकी यूनिट ओम होती है।
यह मापता है कि इलेक्ट्रॉन्स या electricity किसी पदार्थ से होकर कितनी आसानी से प्रवाहित हो पा रही है। उदाहरण के लिए इलेक्ट्रॉन्स तांबे के तार में बहुत ही आसानी से प्रवाहित हो सकती हैं, इसलिए हम तांबे के तारों का प्रयोग करते हैं। लेकिन इस रेजिस्टर में इलेक्ट्रॉन्स का प्रवाहित होना बहुत कठिन होता है और रबर में इसका प्रवाहित होना बहुत बहुत ही कठिन है। इसलिए हम तारों पर रबर की इंसुलेशन का प्रयोग करते हैं, जो हमें तांबे के तारों में बह रही electricity से सुरक्षित रखता है। resistance को मापने के लिए हमें काली लीड को कॉम टर्मिनल में और लाल लीड को ओम के निशान वाले टर्मिनल में लगाना होता है। ऑटो रेंज डिवाइस में आपको बस डायल को resistance की सेटिंग पर घुमाना होता है और फिर अपनी लीड्स को पुर्जों से कनेक्ट करना है। इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपने उन्हें किस साइड में कनेक्ट किया है। जब आपकी डिवाइस परिणाम दिखाएगी, हम स्पीकर्स, रेजिस्टर्स, वायर्स, पोटेंशियोमीटर्स आदि जैसी चीजों को इस पर टेस्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पर दिख रहे अक्षरों पर ध्यान दीजिए। यह वाला सिर्फ ओम दिखाता है, यह वाला के ओम दिखाता है, जिसका मतलब हुआ हजार ओम। यह वाला एम ओम दिखाता है, मतलब मेगा या मिलियन ओम। मैनुअल रेंज में हमें सही सेटिंग चुननी पड़ती है। याद रहे, हमें अगली बड़ी संख्या चुननी है। उदाहरण के लिए यह रेजिस्टर 3 के ओम की रेटिंग वाला है। यह संख्या 2 के से ज्यादा है, तो हम अगली बड़ी संख्या चुनेंगे जो होगी 20 के, और हम परिणाम देख सकते हैं। इस multimeter में अधिकतम 2 एम की सेटिंग है। तो अगर मैं 5.6 एम के रेजिस्टर की रीडिंग लेने की कोशिश करूं तो यह एक दिखाएगा, क्योंकि वह इतनी बड़ी वैल्यू की माप करने में सक्षम नहीं है। आपको पता होना चाहिए कि resistance तापमान के साथ बदलता है। रेजिस्टर्स में टॉलरेंस भी होता है। इस वाले में 3 किलो ओम के साथ प्लस या माइनस एक प्रतिशत दिखाई दे रहा है। इसका मतलब है कि यह 3030 ओम से 2970 ओम के बीच कहीं भी हो सकता है। लेकिन जब हम इसे मेजर करते हैं तो 3014 ओम आता है। तो यह बताई गई टॉलरेंस रेंज के भीतर ही है। इस तरह के अन्य रेजिस्टर्स में 5% का टॉलरेंस होता है, लेकिन यह रेजिस्टर लगभग 2 मेगा ओम का है। परंतु जब हम इसे सरल सर्किट से जोड़ते हैं तो हमें लगभग 2 किलो ओम की रीडिंग मिलती है। ऐसा इसलिए क्योंकि यह अभी पैरेलल और resistance डिवाइड्स के बीच में है। सर्किट बोर्ड्स पर पुर्जों को आइसोलेट किए बिना उनकी जांच करने की कोशिश न करें। current से मापा जाता है कि किसी समय में एक तार से होकर कितने इलेक्ट्रॉन्स प्रवाहित हो रहे हैं। डायरेक्ट current का मतलब है कि इलेक्ट्रॉन्स एक ही दिशा में प्रवाहित हो रहे हैं। आमतौर पर यह current हमें बैटरी से चलने वाले उपकरणों में मिलता है। इसे एम्प्स या एम्पियर से मापा जाता है। इसके लिए ए सिंबल का प्रयोग होता है। एक क्षैतिज रेखा यानी डैश्ड लाइन डायरेक्ट current को दर्शाती है। हमें multimeter को सर्किट के साथ सीरीज में रखना चाहिए।
ऐसा हम टोटल सर्किट करंट के लिए कर सकते हैं, या फिर सर्किट की ब्रांचेस के लिए मीटर को लोड के साथ पैरेलल में न लगाएँ। इससे भारी मात्रा में करंट आपके मीटर के अंदर प्रवाहित हो सकता है, जिससे मीटर खराब हो जाएगा। आपके मीटर में तीन या चार टर्मिनल्स होंगे। एक शायद मिलीएम्स के लिए एम ए का निशान दिखाएगा। इस पर एक संख्या भी होनी चाहिए। यह संख्या वह अधिकतम मिली एम्प करंट दर्शाती है जो मीटर इस टर्मिनल से मेजर कर सकता है। इस वाले पर अधिकतम 400 मिली एम्प बताया गया है। इसके नीचे हम जिस सर्किट का परीक्षण कर रहे हैं, अगर हम उसके बारे में जानते हैं तो हम लाल लीड को टर्मिनल में जोड़ सकते हैं। अगर नहीं तो हमें ए टर्मिनल का प्रयोग करना चाहिए। इस पर आमतौर पर 10 ए बताया जाता है, मतलब अधिकतम 10 एम्पियर समय दर्शाता है कि इसे कितनी देर के लिए कनेक्ट किया जा सकता है। उदाहरण के लिए प्रति 15 मिनट में 10 सेकंड के लिए 10 एम्पियर। अब डायरेक्ट करंट की सेटिंग चुनें। लाल प्रोब को 10 ए टर्मिनल से और काली प्रोब को कॉम टर्मिनल से जोड़ें। काली प्रोब को लोड वाली तरफ और लाल प्रोब को आपूर्ति वाली तरफ जोड़ें और फिर सुनिश्चित कर लें कि multimeter सर्किट के साथ सीरीज में हो। सर्किट में पावर आते ही हमें परिणाम मिल जाएगा। मैनुअल रेंज में हमें सही सेटिंग चुननी होती है। हम पहले ही जानते हैं कि यह सर्किट लगभग 15 मिली एम्प का है, तो हम मिली एम्प टर्मिनल का प्रयोग करते हैं और फिर अधिकतम वैल्यू चुनते हैं। इस बार अधिकतम वैल्यू 20 मिली एम्प होगी। फिर हम परिणाम देख सकते हैं। अगर हमें करंट ज्ञात नहीं है तो हम 10 ए टर्मिनल के साथ शुरू कर सकते हैं। हम सबसे उच्च सेटिंग चुनेंगे और धीरे-धीरे नीचे आएँगे। हालाँकि यहाँ पर यह केवल 0.25 एम्प्स दिखा रहा है। ऑल्टरनेटिंग करंट का अर्थ है इलेक्ट्रॉन्स लगातार आगे और पीछे की ओर प्रवाहित हो रहे हैं। हमें यह हमारे घरों के इलेक्ट्रिकल सिस्टम में मिलता है। इसे एम्प्स या एम्पियर में मापा जाता है। साइन वेव के साथ ए अक्षर से दर्शाया जाता है। याद रहे, electricity खतरनाक होती है और घातक हो सकती है। किसी भी प्रकार का इलेक्ट्रिकल वर्क करने के लिए आपको योग्य और सक्षम होना चाहिए। अगर आप केवल किसी तार में AC करंट की माप करना चाहते हैं तो मेरा सुझाव होगा कि आप multimeter की बजाय क्लैंप मीटर का प्रयोग करें। वह कहीं अधिक सुरक्षित होता है। इसे बस एक तार के चारों ओर क्लैंप करें और ऑल्टरनेटिंग करंट का विकल्प चुनें। अगर आप एक्टिव और न्यूट्रल तारों को एक साथ क्लैंप करते हैं तो करंट एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देगा और आपको सही रीडिंग नहीं मिलेगी। अगर आपको किसी डिवाइस में करंट मापना है तो एक एनर्जी मॉनिटर प्लग खरीदें और अपने डिवाइस को उसमें प्लग कर दें। यह आपको सुरक्षित तरीके से करंट, voltage और पावर दिखा देगा। अगर आपको multimeter का ही प्रयोग करना है तो हमें डिवाइस को सर्किट के साथ सीरीज में कनेक्ट करना होगा। डिवाइस में अत्यंत निम्न इंटरनल resistance होता है।
इसलिए उसे पैरेलल कनेक्ट करने से मीटर में सर्किट की पूरी voltage आ जाती है और ऐसे में आपके मीटर में तुरंत भारी मात्रा में current प्रवाहित होगा और आपका मीटर जल जाएगा, इसलिए अत्यधिक सावधानी बरतें। प्रोब भी बिजली से जल जाएगा और साथ ही किसी भी प्रकार की कंडक्टिव सतह अगर इसके संपर्क में आती है तो उसमें भी बिजली का झटका लगेगा। तो फिर से कहूंगा, सावधानी बरतिए। पहले तो जांच लें कि क्या आपके मीटर में AC current की सेटिंग है। अगर नहीं है तो AC current के लिए उसका प्रयोग न करें। आगे टर्मिनल को पहचान लें। कुछ मीटरों में मिलीएम की माप के लिए डेडिकेटेड टर्मिनल होता है और उसकी अधिकतम current क्षमता वहां पर लिखी होती है। अगर आप जानते हैं कि आपके सर्किट में मीटर की क्षमता से ज्यादा current होगा या आपको अधिकतम current ज्ञात न हो तो हमें ए के निशान वाले टर्मिनल का प्रयोग करना है। आमतौर पर इस पर 10 ए का लेबल लगा होता है, जिसका मतलब है इसमें अधिकतम 10 एम कनेक्ट किया जा सकता है। आमतौर पर यह भी लिखा होता है कि कितनी देर के लिए, उदाहरण के लिए अधिकतम 10 एम 10 सेकंड के लिए, और आपको 15 मिनट के लिए डिस्कनेक्ट करके ठंडा करना है। अगर आप लोअर current की माप लेते हैं तो आप इस टाइम को बढ़ा भी सकते हैं। पूरी जानकारी के लिए मैन्युफैक्चरर की गाइड पढ़ें। ज्यादातर मीटरों में डिवाइस की सुरक्षा के लिए साथ में एक फ्यूज आता है। अगर आप 10 एम्स की सीमा पार करते हैं तो यह गर्म हो जाता है और सर्किट को ब्रेक कर देता है। आप लाल लीड को वी टर्मिनल में लगाकर और प्रोब को फ्यूज टर्मिनल में लगाकर चेक कर सकते हैं और फिर resistance सेटिंग चुन सकते हैं। अगर यह 0.5 से कम का मान दिखाए तो ठीक होना चाहिए। अगर यह OL दिखाए तो यह खराब है। आप पीछे का कवर निकालकर फ्यूज को बदल सकते हैं। Multimeter का प्रयोग करने के लिए लाल प्रोब को 10 ए टर्मिनल में लगाएं, काली लीड को कॉम टर्मिनल में लगाएं और ऑल्टरनेटिंग current की सेटिंग चुनें। सुनिश्चित कर लें कि सर्किट में पावर कटी हुई है। काले प्रोब को लोड की साइड कनेक्ट करें और लाल प्रोब को आपूर्ति की साइड पर कनेक्ट करें। अब सुनिश्चित करें कि आपका मीटर सर्किट के साथ सीरीज में हो। पूरे एरिया की जांच करें और सुनिश्चित कर लें कि पावर वापस चालू करने के लिए एरिया सुरक्षित है। अब आप परिणाम देख सकते हैं। अगर आपके पास मैनुअल रेंज मीटर है तो सबसे उच्च सेटिंग के साथ शुरू करें। यह आमतौर पर 10 एम्स होती है। अब वह परिणाम दिखाएगा। continuity फंक्शन का प्रयोग यह चेक करने के लिए किया जाता है कि सर्किट में दो पॉइंट कनेक्टेड हैं या नहीं। यदि कनेक्टेड हैं तो electricity प्रवाहित होगी। काली लीड को कॉम टर्मिनल से और लाल लीड को continuity सिंबल वाले टर्मिनल से कनेक्ट कर दें। यदि continuity सिंबल नहीं दिखता लेकिन मीटर में फंक्शन है तो वी टर्मिनल का प्रयोग करें। स्क्रीन डिफॉल्ट रूप से OL रीडिंग दिखाती है, जिसका अर्थ है ओपन लूप। मीटर को टेस्ट करने के लिए LED's को आपस में छुआएं। आपको एक कंटिन्यूअस टोन सुनाई देनी चाहिए, फिर रोशनी। यह आमतौर पर तारों का resistance भी दिखाता है, जो सामान्यतया जीरो ओम्स या आसपास की वैल्यू होती है। यदि सर्किट या तार टूटा हुआ है तो इस सेटिंग का प्रयोग करके पता लगाया जा सकता है। हम टेस्ट कर सकते हैं कि स्विच ठीक से काम कर रहे हैं या नहीं। इससे फ्यूज भी चेक किए जा सकते हैं।
लंबी दूरी की केबलों को एक सिरे पर कनेक्ट करके दूसरे सिरे पर टेस्ट किया जा सकता है। यह जानना महत्वपूर्ण है कि कहीं हमें गलत रीडिंग्स तो नहीं मिल रही है। यदि हम इन दोनों पॉइंट्स के बीच चेक करें जो कि टूटे हुए हैं, तो हम देख सकते हैं कि मीटर को दूसरा रूट मिल गया है और यह continuity दिखा रहा है। तो आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए और जहां संभव हो आइसोलेट कर देना चाहिए। continuity टेस्ट अधिक resistance के सर्किट पर काम नहीं करते हैं। उदाहरण के लिए यह तार ठीक है, यह कम वैल्यू का रेजिस्टर भी ठीक है, लेकिन अधिक वैल्यू का रेजिस्टर बहुत ज्यादा है, इसलिए मीटर में दिखता है कि continuity नहीं है, जबकि continuity है। frequency के लिए सिंबल का प्रयोग होता है। frequency दिखाती है कि इलेक्ट्रिक सिग्नल पैटर्न की प्रति सेकंड कितनी बार पुनरावृत्ति होती है। उदाहरण के लिए उत्तरी अमेरिका के घरों में 60 हर्ट्ज और यूरोप में 50 हर्ट्ज का प्रयोग होता है। इसका अर्थ है कि AC साइन वेव की प्रति सेकंड 60 या 50 बार पुनरावृत्ति होती है, पर हम इसे हर्ट्ज में मापते हैं। इसका संबंध इलेक्ट्रिकल जनरेटर की गति से है। याद रहे, electricity खतरनाक होती है और घातक हो सकती है। किसी भी प्रकार का इलेक्ट्रिकल वर्क करने के लिए आपको योग्य और सक्षम होना चाहिए। frequency की रीडिंग लेने के लिए लाल लीड को वी टर्मिनल में और काली लीड को कॉम टर्मिनल में लगाएं। फिर मीटर पर frequency फंक्शन चुनें। सुनिश्चित करें कि आपकी LED's, उपकरण और काम करने वाला स्थान सुरक्षित हो। मेरी सलाह है कि पहले पावर बंद कर दें। प्रोब के सिरों को न छुएं, स्वयं को इंसुलेट करने के लिए रबर बूट पहनें और ग्राउंड की हुई सतहों से दूर रहें। फिर इलेक्ट्रिक सिस्टम से कनेक्ट करें और जब सब सुरक्षित हों तो पावर चालू करें। अब मीटर में frequency दिखेगी और आप दुनिया में कहां हैं उसके अनुसार इसकी वैल्यू बदल जाएगी। डिस्कनेक्ट करने से पहले पावर बंद कर दें। यह विशेष मीटर डिफॉल्ट रूप से AC voltage पर सेट है और दिखाता है कि frequency रीडिंग लेने के लिए पीला बटन दबाना होगा। diodes कुछ ऐसे दिखते हैं। diodes current को केवल एक ही दिशा में प्रवाहित होने देते हैं। इंजीनियरिंग ड्राइंग में हम इन्हें इस सिंबल से दिखाई देते हैं। इन्हें टेस्ट करने के लिए डायल को डायोड सेटिंग पर घुमाएं। लाल लीड को डायोड टर्मिनल और काले लीड को कॉम टर्मिनल पर कनेक्ट करें। यदि हम लीड को ऐसे कनेक्ट करते हैं तो OL रीडिंग आनी चाहिए, क्योंकि डायोड ने मीटर को रीडिंग लेने से रोक दिया है। जब LED's को उलट दिया जाता है तो वैल्यू दिखनी चाहिए, आमतौर पर 0.5 से 0.8 के बीच। यदि दोनों बार OL रीडिंग आती है या दोनों दिशाओं में लगभग 0.4 की रीडिंग दिखती है तो डायोड खराब है और उन्हें बदल देना चाहिए।
हम resistance फंक्शन से भी diodes चेक कर सकते हैं। हमें 1 किलो ओम से 10 मेगा ओम के बीच की रीडिंग मिलनी चाहिए और कनेक्शन उलटने पर OL दिखना चाहिए। एलईडी भी diodes ही हैं। उनसे बस प्रकाश निकलता है। इन्हें टेस्ट करने के लिए हम डायोड फंक्शन का प्रयोग कर सकते हैं। इसमें एलईडी बहुत धीमी रोशनी पैदा करती है। LEDs केवल एक दिशा में ही प्रकाशित होती है और उल्टी दिशा में करंट को रोक देती है। अधिक voltage की एलईडी में वैल्यू नहीं दिखती है। कैपेसिटर सर्किट के अंदर इलेक्ट्रॉन स्टोर और डिस्चार्ज करते हैं। इन्हें इस सिंबल से दिखाया जाता है। इलेक्ट्रोलिटिक capacitors के साइड में इसकी रेटेड कैपेसिटी, अधिकतम voltage और नेगेटिव टर्मिनल दिया होता है। कुछ प्रकारों में यह नहीं दिखाया जाता है। इसके लिए हमें मैन्युफैक्चरर की डाटा शीट देखनी होगी। Capacitors डिस्कनेक्ट होने के बाद भी लंबे समय तक हाई voltage स्टोर कर सकते हैं। लीड को न छुएँ वरना यह voltage आपको झटका दे सकती है। DC voltage सेटिंग चुनकर हम capacitors का voltage टेस्ट कर सकते हैं। काले तार को कॉम टर्मिनल में लगाएँ और लाल तार को वी टर्मिनल में। फिर ध्यान से प्रोब्स को कैपेसिटर से कनेक्ट करें, जिससे काला प्रोब पोलराइज्ड कैपेसिटर के नेगेटिव टर्मिनल को छुए। सभी कैपेसिटर पोलराइज्ड नहीं होते हैं। अब मीटर स्टोर की हुई voltage दिखाएगा। यदि रीडिंग इस तरह से कई वोल्ट्स या अधिक की आ रही हो तो टर्मिनल के बीच में ठीक आकार का रेजिस्टर लगा देना चाहिए। यह छोटा कैपेसिटर है तो मैं 2 किलो ओम 0.25 वॉट का रेजिस्टर लगा रहा हूँ। हम देख सकते हैं कि स्टोर हुई ऊर्जा सुरक्षित रूप से डिस्चार्ज हो रही है। अब कैपेसिटर सेटिंग चुनें। यह विशेष मॉडल डिफ़ॉल्ट रूप से diodes पर सेट है और कैपेसिटर सेटिंग चुनने के लिए हमें पीला बटन दबाना होगा। काली लीड कॉम टर्मिनल पर रहेगी और लाल लीड कैपेसिटर के निशान वाले टर्मिनल पर। यदि पोलराइज्ड हो तो काले प्रोब को नेगेटिव की तरफ और लाल प्रोब को पॉजिटिव की तरफ कनेक्ट करें। अब यह परिणाम दिखाएगा। नॉन पोलराइज्ड में हम प्रोब को किसी भी तरह कनेक्ट कर सकते हैं। परिणाम शायद रेटेड वैल्यू से मेल न खाए। आप देख सकते हैं कि यह थोड़ी ज्यादा है और यह थोड़ी कम। तो हमें देखना होगा कि ये हमारे सर्किट के लिए सही आकार के हैं या नहीं और जरूरत पड़ने पर हम उन्हें बदल सकते हैं। Transistors ऐसे दिखते हैं और ये बस एक तरह के इलेक्ट्रॉनिक स्विच होते हैं। इनको इन सिंबल्स के द्वारा दिखाया जाता है। हालाँकि हम multimeter में HFE सेटिंग का प्रयोग करेंगे। इन्हें टेस्ट करने के लिए हम सामने की तरफ से आइडेंटिफिकेशन नंबर ढूंढेंगे और उसे डेटा शीट में चेक करेंगे। इससे हमें पता चलेगा कि यह एनपीएन टाइप है या पीएनपी। यह हमें बताएगा कि कौन सा लेग बेस, एमिटर और कलेक्टर है। यह हमें HFE वैल्यू भी बताता है, जो करंट गेन है।
फिर आपको मीटर पर ट्रांजिस्टर टेस्ट एरिया ढूंढना होगा। कभी-कभी हमें ऐसे एक अडेप्टर की जरूरत पड़ सकती है। फिर हम HFE सेटिंग चुनेंगे। फिर हम ट्रांजिस्टर को टाइप के अनुसार अलाइन करेंगे। उदाहरण के लिए यह एक NPN टाइप है, तो मैं NPN साइड का प्रयोग करूंगा। फिर हम लेग्स को सही टर्मिनल में लगाएंगे। फिर मीटर परिणाम दिखाएगा। यह रेंज के भीतर है तो यह ठीक है। यदि मीटर इस रेंज के बाहर की वैल्यू दिखाता है या केवल एक दिखाता है तो ट्रांजिस्टर खराब है। यदि आपके पास इनबिल्ट ट्रांजिस्टर टेस्टर नहीं है तो हम डायोड सेटिंग का प्रयोग कर सकते हैं। लाल लीड को डायोड सिंबल वाले टर्मिनल में लगाएं और काली लीड को कॉम टर्मिनल में लगाएं। फिर अपने ट्रांजिस्टर को टेस्ट बोर्ड में लगाएं। हम जानते हैं कि यह NPN टाइप है, तो हम लाल लीड को बेस पिन में लगा देते हैं। फिर एमिटर या कलेक्टर को कनेक्ट करने पर लगभग 0.6 से 0.7 की रीडिंग मिलती है। एमिटर और कलेक्टर दोनों को साथ चेक करने पर इसमें रीडिंग नहीं आनी चाहिए। या यदि हम काले प्रोब को बेस पर रखें और एमिटर या कलेक्टर के साथ चेक करें, यह PNP टाइप है, तो हमें काले प्रोब को बेस पिन पर रखना चाहिए। जब हम लाल प्रोब को एमिटर या कलेक्टर पर रखते हैं तो 0.6 से 0.7 के बीच की रीडिंग मिलनी चाहिए। एमिटर और कलेक्टर दोनों को साथ चेक करने पर इसमें रीडिंग नहीं आनी चाहिए। या यदि हम काले प्रोब को बेस पिन पर रखें और एमिटर या कलेक्टर के साथ चेक करें। यह तापमान यानी temperature रीडिंग का सिंबल है, हालांकि यह सभी मल्टीमीटर्स में नहीं होता है। इस फीचर का प्रयोग करना बहुत आसान है। हमें बस temperature प्रोब चाहिए होंगे जो कुछ ऐसे दिखते हैं, जिसमें एक तरफ थर्मोकपल और दूसरी तरफ कनेक्टर होते हैं। कनेक्टर सही पोलैरिटी में ही कनेक्ट करें। काली लीड को कॉम टर्मिनल पर कनेक्ट करें और लाल लीड को वहां कनेक्ट करें जहां temperature सिंबल बना हुआ है। हालांकि इस टर्मिनल पर इनपुट लिखा है, लेकिन हम इसका प्रयोग कर सकते हैं। फिर मीटर पर temperature सेटिंग चुनें। फिर यह परिणाम दिखाएगा। यह डिफ़ॉल्ट रूप से सेल्सियस पर है, लेकिन बटन दबाकर हम इसे फ़ारेनहाइट में बदल सकते हैं। ये प्रोब हवा या सतह के तापमान के लिए ही उपयोग होते हैं। इन्हें पानी के लिए प्रयोग न करें। बैटरी को टेस्ट करने के दो तरीके हैं। पहला, लाल लीड को वी सिरे और काली लीड को कॉम सिरे पर रखें। फिर DC voltage सेटिंग चुनें। लाल प्रोब को पॉजिटिव टर्मिनल से और काले प्रोब को नेगेटिव से जोड़ देते हैं। अब हम देखेंगे कि voltage कितना है। इस बैटरी की रेटिंग 1.5 वोल्ट्स है, लेकिन जब हम इसे टेस्ट करते हैं तो 1.593 वोल्ट्स दिखाती है, क्योंकि ये एकदम नई है और पूरी तरह से चार्ज है। इस बैटरी की रीडिंग 1.07 वोल्ट्स है। यह बैटरी डेड हो चुकी है।
तो बैटरी को पूरी तरह से टेस्ट करने के लिए हमें 100 ओम्स का रेजिस्टर लेना होगा और इसे प्रोब से कनेक्ट करना होगा। फिर हम प्रोब्स को बैटरी के सिरों से कनेक्ट करेंगे, जिससे रेजिस्टर से होकर करंट बहेगा। voltage थोड़ा सा ही गिरना चाहिए। बैटरी की रेटिंग 1.5 वोल्ट्स है और लोड के साथ रीडिंग 1.547 वोल्ट्स हो जाती है, इसलिए बैटरी ठीक है। हालाँकि इस बैटरी की रेटिंग भी 1.5 वोल्ट्स है, लेकिन जब मैं रेजिस्टर के साथ चेक करता हूं तो voltage 0.86 वोल्ट्स तक गिर जाता है, इसलिए यह बैटरी ठीक नहीं है और इसे बदलना पड़ेगा। electronics इंजीनियरिंग के बारे में सीखते रहने के लिए स्क्रीन पर दिखाए जा रहे वीडियोस को देखें और मैं आपसे मिलूँगा अगले वीडियो में। हमें फेसबुक, ट्विटर, लिंक्डइन, इंस्टाग्राम और द engineering mindset dot com पर फॉलो करना न भूलें।